Dear students, welcome to Gate Smashers. इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं कॉन्सेप्ट ऑफ hashing. तो hashing से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। Hashing जो है, अगर हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करें ना, तो जैसे गेट का एग्जाम है, नेट का एग्जाम है, डिफरेंट डिफरेंट पीएसयूज हैं, every exam contains at least one to two questions from the hashing. और बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है लेकिन इंपॉर्टेंट है, इवन आपके कॉलेज एंड यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको दो तीन वीडियोस अब मैं hashing के ऊपर एटलीस्ट दूंगा ताकि आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट बता सकूं। तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने नहीं किया, और अगर कर भी दिया है तो और डिवाइसेस से सब्सक्राइब करवा सकते हो शेयर करके, because subscribers बहुत जरूरी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Hashing में अगर हम बात करें तो ये एक्चुअल में है क्या? It is a method for storing and retrieving the data from database in order of one time. मतलब कांस्टेंट टाइम में हम डेटा को स्टोर कर रहे हैं और रिट्रीव कर रहे हैं फ्रॉम the database. इसको हम मैपिंग टेक्निक भी बोल देते हैं क्योंकि हम लार्जर वैल्यूज को स्मॉलर वैल्यूज में मैप करने की कोशिश करते हैं by using the concept of hashing. अब hashing में टर्मिनोलॉजीज मतलब कौन कौन सी टर्म्स आती हैं, तो देखो सबसे पहले आ जाती है सर्च की। आपको बोल देते हैं कि ये सर्च कीज है, इनको hash table में डालो। तो सर्च की है क्या? डेटाबेस में हम किसी ना किसी की के बेसिस पे सर्च करते हैं। जैसे स्टूडेंट का डेटा लें तो उसमें हम रोल नंबर से या रजिस्ट्रेशन नंबर से, पासपोर्ट के डेटा में हम पासपोर्ट नंबर से, तो कोई ना कोई सर्च की होती है जिसके बेसिस पे हम डेटा को स्टोर करते हैं। तो वो सर्च कीज हमें कहाँ डालनी है? hash table में डालनी है। तो वो कौन कौन सी कीज है वो हमें मैक्सिमम क्वेश्चन में आपको दी होंगी। कई बार हम रिकॉर्ड भी डाल सकते हैं, लेकिन रिकॉर्ड में तो बहुत कुछ होता है ना। अब डेटाबेस के रिकॉर्ड में नेम है स्टूडेंट का, फादर नेम है, मदर नेम है, इतनी सारी वैल्यूज को आप hash table में नहीं डालोगे तो आप सिर्फ क्या डालोगे? सर्च की। hash table की अगर हम बात करें, hash table क्या है? data structure है जो एक्चुअल में आपको एक प्रोवाइड करता है मेथोडोलॉजी की आप डेटा को प्रॉपर वे से स्टोर कर सको। और ये एक तरह से क्या है, एरे की तरह ही है। जैसे एरे में हमारे इंडेक्सेस होते हैं ऐसे ही हमारे इसमें भी इंडेक्स है, लेकिन इसमें जब हमें सर्च करना है या कोई डेटा को इंसर्ट करना है, डिलीट करना है, तो हमें स्कैन करने की जरूरत नहीं है। With the help of hash function हम इस चीज को ऑर्डर ऑफ वन टाइम में करेंगे। अभी एग्जांपल से आपको बताता हूं। ऐसे ही hash function की अगर हम बात करें तो K mod ten, K mod N है, मिड स्क्वायर मेथड है, फोल्डिंग मेथड है, डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स है, लेकिन ये दो मेथड्स जो है वो सबसे ज्यादा यूज होते हैं। तो देखो सबसे पहले आ गया चौबीस। अब चौबीस को ये क्या है मेरे पास की, और लेट से मैंने फंक्शन ले लिया k mod ten, hash function मैंने कौन सा लिया, k mod ten. अब इस फंक्शन से मैं मैप करूंगा इस की को कि ये कहां जाएगा। तो करने के लिए करना क्या आपको, की की वैल्यू क्या है चौबीस, तो चौबीस मोड टेन, क्या करना है चौबीस मोड टेन। तो अगर आप वैल्यू को किसी भी नंबर को टेन से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर जो आएगा that is what, mod value. तो रिमाइंडर देखो क्या आएगा, फोर। तो यानी इसकी hash value आपको मिल गई। ये क्या मिल गई आपको, hash value मिल गई। मतलब आप फोर जगह पे, मतलब फोर्थ नंबर इंडेक्स पे जाके किसको डाल दो, चौबीस को डाल दो। सिंपल। के मॉड एन अगर दिया होगा तो एन की वैल्यू दी होगी कि नंबर ऑफ कीज आपके पास इतनी है, जितनी नंबर ऑफ कीज होंगी जीरो से लेके एन माइनस वन का आप टेबल बना लेना। अगर के मॉड एन दी टेन दी है तो जीरो से लेके नाइन का टेबल बना लिया। अगर लेट से मिड स्क्वायर, मिड स्क्वायर क्या होता है ये भी मेथड सुन लो, कई बार थ्योरी में आ जाता है। जैसे वन ट्वेंटी थ्री दिया हो तो आपको क्या करना है, मिड वैल्यू का स्क्वायर ले लो और उस जगह पे डेटा को स्टोर कर दो। ऐसे ही आपको फोल्डिंग कई बार दे देते हैं। लेट से डेटा मेरे पास one two three four five six, अब इतने डेटा को मुझे स्टोर करना है और लेट से मेरे पास जो टेबल है वो जीरो से लेके नाइन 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 के बीच में है। अब ये डेटा तो उसमें आएगा नहीं, तो करना क्या आपको one two three four five six इसको फोल्ड कर दो, मतलब इन दोनों को आपने जब ऐड कर दिया, वन टू थ्री अलग कर लिया, फोर फाइव सिक्स अलग, इन दोनों को ऐड कर दिया नाइन सेवन फाइव, तो इस लोकेशन में डाल के आप इस वैल्यू को स्टोर कर सकते हो। तो अलग अलग मेथड्स हैं, लेकिन मेन आप यही मेथड्स याद रखना। नेक्स्ट आ गया फिफ्टी टू, तो फिफ्टी टू मॉड टेन क्या आएगा, टू, लो जी डन। नेक्स्ट क्या आ गया नाइंटी वन मॉड टेन, क्या आंसर आएगा वन, क्योंकि रिमाइंडर क्या आएगा वन। सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन आपका सेवंथ पोजीशन पे चला गया, फोर्टी एट आपका इस जगह पे चला गया एंड एटी थ्री आपका थर्ड वाली लोकेशन में चला गया। तो आपकी जो इंसर्शन है ऑर्डर ऑफ वन टाइम में, क्यों? क्योंकि आपको इसको जस्ट वैल्यू कैलकुलेट करनी है और उसके बेसिस पे आप उस वैल्यू को hash table में डाल सकते हो। अब सर्च करना है तो सर्च करते टाइम क्या करना है, सेम वही, let's say you want to search for sixty seven, तो सिक्सटी सेवन मॉड टेन करोगे क्या आंसर आएगा सेवन, तो मतलब आपको इंडेक्स नंबर सेवन पे जाके उस वैल्यू को उठा लेना है और उस वैल्यू के कॉरेस्पॉन्डिंग अगर रिकॉर्ड को उठाना है तो वो डेटाबेस में पड़ा होगा, डिस्क में पड़ा होगा, तो वहां से जाके उठा सकते हो। तो ये पॉइंटर आगे डेटाबेस को पॉइंट कर देगा, ये इंडेक्स की तरह यूज हो जाएगा। तो ऑर्डर ऑफ वन टाइम में इंसर्शन, डिलीशन भी करनी है तो सेम वैल्यू सर्च कर लो, जिस इंडेक्स से जाके डेटा को डिलीट करना वो डिलीट कर दो। तो सारे के सारे ऑपरेशंस आपके normally order of one time में कंप्लीट हो जाएंगे। तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है hashing का। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे यहाँ पे, अगर लेट से आपके दिमाग में आ रहा होगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स के दिमाग में कि सर लेट से डेटा आ गया सिक्सटी टू, सिक्सटी टू, तो सिक्सटी टू मॉड टेन करोगे तो आंसर क्या आएगा टू। टू में तो ऑलरेडी डेटा पड़ा है, तो टू में ऑलरेडी फिफ्टी टू पड़ा है, तो अब आप सिक्सटी टू को कहां डालोगे? इसको बोलते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ collision. जब collision अकर होता है hash table में तो collisions को हम कैसे रिजॉल्व करते हैं वो पूरे मेथड्स हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.